हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल volume study में। फ्रेंड्स, रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2018 वाले कैंडिडेट्स के लिए बहुत बड़ी ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, आरआरसी ने ग्रुप डी वाले कैंडिडेट्स के लिए ऑफिशियली कैंडिडेट रिजेक्टेड एक लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें फ्रेंड्स 622 कैंडिडेट हैं और सभी 622 कैंडिडेट की कैंडिडेचर को ऑफिशियली कैंसिल कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ग्रुप डी वाले कैंडिडेट्स के लिए ये बहुत ही बुरी खबर है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, जो 622 कैंडिडेट की लिस्ट जारी की है उसमें ज़्यादातर लगभग आधे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाया और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर एबसेंट हो गए। कुछ कैंडिडेट फ्रेंड्स ऐसे हैं जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो करवा लिया, लेकिन जब वो मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाए थे तो मेडिकल एग्जामिनेशन नहीं करवाया और मेडिकल में एबसेंट हो गए। फ्रेंड्स, जिन कैंडिडेटों का मेडिकल हो चुका था, जो कैंडिडेट बी टू और बिलो में अनफिट हो गए थे, उन कैंडिडेटों को रीमेडिकल के लिए अपील करने का एक मौका दिया था, लेकिन फ्रेंड्स बहुत सारे कैंडिडेटों ने रीमेडिकल के लिए अपील नहीं किया है और ऐसे सभी कैंडिडेट्स को लगभग 622 कैंडिडेट को ऑफिशियली रिजेक्ट कर दिया है और RRC group D की भर्ती से बाहर कर दिया है। अब फ्रेंड्स, क्या जो 622 कैंडिडेटों का लिस्ट जारी किया है, जिनका candidature cancel किया है, उन कैंडिडेटों के स्थान पर यह वेटिंग को क्लियर किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, क्या 622 कैंडिडेट का वेटिंग क्लियर होगा या नहीं होगा, इस वीडियो में हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं साउथ सेंटर की ऑफिस, साउथ सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं सब कुछ डिटेल को। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस प्रकार की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। ऑफिशियल वेबसाइट, अब यहाँ से देखिए आपको एक फ्लैश करता हुआ नोटिफिकेशन दिख जाएगा, intimation of rejection of candidature non PWBD candidate CEN number दो ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। या फिर फ्रेंड्स आपको नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में जाना होगा। नोटिफिकेशन वाले के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए जो फर्स्ट में अपडेट लिखा है, intimation of rejection of candidature non PWBD CEN number दो ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको डाउनलोड होने का यहाँ से लिंक मिल जाएगा। तो मैंने इसकी पीडीएफ फाइल पहले ही डाउनलोड कर रखी है। तो तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए मैंने पीडीएफ फाइल को ओपन कर लिया है। साउथ सेंट्रल रेलवे डेट देख लीजिए 5 जनवरी 2021। ये नोटिस संख्या देख लीजिए सीईएन नंबर दो ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। नोटिस में देखिए intimation regarding rejection of candidature non PWBD CEN number दो ऑब्लिक दो हज़ार अट्ठारह level one post of seven CPC pay matrix. अब फ्रेंड्स इसमें क्या अपडेट जारी किया है, सबसे पहले तो लिस्ट को देख लीजिए। इसमें बहुत सारे कैंडिडेट हैं, लगभग 622 कैंडिडेट हैं और इन सभी कैंडिडेट की अलग अलग रीजन से कैंडिडेचर को ऑफिशियली कैंसिल कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। अब फिर से इनकी कैंडिडेचर पर विचार नहीं किया जाएगा। अब एक बार अपडेट में देख लेते हैं ये क्यों इनका कैंडिडेचर रिजेक्ट किया है। तो यहाँ से देखिए फर्स्ट में जो इनके सीबीटी एग्जाम हुए थे उनका डेट दे रखा है। इसके बाद इनका जो फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट हुआ था उसका एग्जाम डेट दे रखा है नॉन पीडब्ल्यूबीडी वाले कैंडिडेट के। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जाम जो इनका फर्स्ट और सेकंड फेज में हुआ था उनके भी डिटेल दे रखे हैं।
अब फ्रेंड्स देख लीजिए इनके जो रिजेक्शन के जो कारण बताए हैं, तो फर्स्ट में देखिए जो तीन सौ इक्यासी कैंडिडेट हैं वो कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाया फर्स्ट और सेकंड फेज में, और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अनुपस्थित रहे यानी एबसेंट रहे, और ऐसे कैंडिडेट की कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया है और ऐसे तीन सौ इक्यासी कैंडिडेट हैं। सेकंड में देखिए जब कोई जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर गए थे और सेकंड और फर्स्ट और सेकंड फेज में इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिया, लेकिन बाद में जब इनको मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया था तो 96 कैंडिडेट ऐसे हैं जो मेडिकल एग्जामिनेशन में नहीं गए और मेडिकल एग्जामिनेशन को ये एबसेंट कर गए, तो इसलिए इनको बाहर कर दिया है। थर्ड में देखिए जो कैंडिडेट मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए गए थे दो बारह दो हज़ार बीस के नोटिस के अनुसार ऐसे एक सौ सैंतालीस कैंडिडेट हैं, लेकिन इसमें से कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो बी टू और इससे बिलो वाले मेडिकल में अनफिट हो गए थे। ऐसे एक सौ तेरह कैंडिडेट को रीमेडिकल के लिए अपील करने का मौका दिया था, लेकिन इन कैंडिडेटों ने रीमेडिकल के लिए अपील नहीं किया और ये इनको दोबारा मौका मिलने के बाद भी इनको अब नहीं अपील किया और इनको बाहर कर दिया। थर्ड में, फोर्थ में देखिए जो कैंडिडेटों को यहाँ से देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया था फर्स्ट और सेकंड फेज में, लेकिन इनको किसी कारण से रिजेक्ट कर दिया है, जो नीचे दिया हुआ है इनका कारण। इसमें से जो छः कैंडिडेट हैं उन कैंडिडेटों के तो बायोमेट्रिक मिसमैच कर गए, इसलिए इनको रिजेक्ट कर दिया है और लाइफ टाइम के लिए डिबार्ड कर दिया है। यानी इन्होंने या तो कोई फर्जीवाड़ा किया होगा या कोई और कारण रहा होगा, इसलिए इनको हमेशा हमेशा के लिए इनको प्रतिबंधित कर दिया है। और जो 26 कैंडिडेट हैं इनको पेंडिंग में डाल दिया है और इनका रीजन भी नीचे दिखा दिया है। अब देखिए इसमें टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो फ्रेंड्स 622 कैंडिडेट हैं और इन सभी कैंडिडेट की कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया है और बाकी इसके जो नीचे डिटेल हैं वो दे रखे हैं। तो फर्स्ट में बात करते हैं छः सौ तीन सौ इक्यासी कैंडिडेट्स की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर एबसेंट रह गए, जो फर्स्ट और सेकंड फेज वाले कैंडिडेट। तो सारे कैंडिडेट यहाँ से अपने सीरियल नंबर, रोल नंबर और कैंडिडेट के नेम यहाँ से मैच कर लीजिए। इसमें छः तीन सौ इक्यासी कैंडिडेट हैं और इन सभी कैंडिडेट की कैंडिडेचर को ऑफिशियली कैंसिल कर दिया है। अब फ्रेंड्स इसकी पीडीएफ फाइल के यदि आपको लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके आराम से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए जो फर्स्ट में तीन सौ इक्यासी कैंडिडेट हैं इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाया। इसके बाद और नीचे चलते हैं तो यहाँ से देखिए जो 96 कैंडिडेट हैं ये मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए नहीं गए, इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लिया फर्स्ट और सेकंड फेज वाले। तो जिन कैंडिडेटों ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में मेडिकल एग्जामिनेशन नहीं करवाया है ऐसे नाइन्टी कैंडिडेट हैं और इनके सभी के डिटेल यहाँ पर दे रखे हैं। तो ये भी कैंडिडेट अपनी डिटेल देख लीजिए। अब फ्रेंड्स यहाँ से चलते हैं नीचे तो ये देख लीजिए 96 कैंडिडेट हैं जिन्होंने मेडिकल एग्जामिनेशन नहीं करवाया। इसके बाद में यहाँ से देखिए 113 जो कैंडिडेट हैं इन्होंने क्या किया है, मेडिकल एग्जामिनेशन तो करवाया था लेकिन बी टू और इससे जो नीचे का मेडिकल होता है स्टैंडर्ड उसमें ये अनफिट हो गए और इनको रीमेडिकल के लिए फिर से मौका दिया गया था, लेकिन इन्होंने रीमेडिकल के लिए अपील नहीं किया, इसलिए इन कैंडिडेटों को भी बाहर कर दिया है। और ऐसे टोटल कैंडिडेट्स हैं यहाँ से देख लीजिए एक सौ तेरह।
अब ये देख लीजिए 113 कैंडिडेट हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं आगे कैंडिडेट की, तो यहाँ से देखिए जो 32 कैंडिडेट हैं इनका क्या रीज़न दिया है, इनको क्यों बाहर किया है। तो फर्स्ट और सेकंड फेज में इनका क्या हुआ था, यहाँ से देखिए जो फर्स्ट वाले कैंडिडेट हैं इनका डेट ऑफ बर्थ मिसमैच कर गया, इसलिए इनको बाहर कर दिया है। यहाँ से देखिए not turned up for medical, ये मेडिकल के लिए बुलाए थे इसलिए इन ये नहीं गए तो इनको बाहर कर दिया है। तो इस तरीके से सभी कैंडिडेट अपना अपना रीजन देख सकते हैं। यहाँ से देखिए candidates belong to ST but marked OBC in application, यानी कैंडिडेट एसटी से बिलोंग करते हैं लेकिन ओ, ओ, जो इनको एप्लीकेशन भरा था उसमें ओबीसी इन्होंने सबमिट कर दिया। बायोमेट्रिक नॉट वेरीफाइड, इनका बायोमेट्रिक वेरीफाई नहीं हुआ और इनको एफआईआर भी इनके लिए लॉगिन कर दी गई है। इसके बाद यहाँ से देखिए ओबीसी नॉट सबमिटेड कैंडिडेट हैं, तो इस तरीके के अलग अलग रीजन दे रखे हैं। एनओसी नॉट सबमिटेड कैंडिडेट देख लीजिए यहाँ से। तो इस तरीके के जो भी कैंडिडेट हैं उनके कैंडिडेचर को ऑफिशियली कैंसिल कर दिया है। अब फ्रेंड्स इस लिस्ट में टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो लगभग 622 कैंडिडेट हैं और सभी की कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया है। अब फ्रेंड्स क्या बात करें जो 622 कैंडिडेट हैं, इन कैंडिडेटों के स्थान पर जो वेटिंग लिस्ट में कैंडिडेट हैं उनको मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स रेलवे के रूल के अनुसार जो 622 कैंडिडेट हैं इतने कैंडिडेट का साउथ सेंट्रल रेलवे से वेटिंग क्लियर होने वाला है। अभी इसमें टाइम लग सकता है, लेकिन जो भी कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में इंतज़ार कर रहे हैं वो कैंडिडेट इंतज़ार करते रहिए, उनके लिए अच्छी खबर आने वाली है। 622 के लगभग कैंडिडेट के यहाँ से कैटेगरी वाइज वेटिंग क्लियर होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये अपडेट था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस प्रकार की न्यू अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।